Deflation. Deflation ka hindi meaning अपस्फीति, संकुचन, पिचकना, अविस्फीति, मुद्रा संकुचन, मुद्रा स्फीति का विपरीत। मुद्रा स्फीति का मतलब होता है inflation, यानी inflation का अपोजिट कहलाता है या होता है Deflation. Deflation का English meaning देखते हैं। When deflation happens the prices of goods and services will fall. Goods मतलब कोई सामान, कोई उत्पाद या कोई वस्तु, सर्विसेज मतलब सेवाएं। तो वस्तुओं की और सेवाओं की जो कीमत है उसमें उसको गिरना, उसमें गिरावट आना कहलाता है Deflation. कुछ sentences देखते हैं जिससे कि ये वर्ड आपको और क्लियर हो जाए और लंबे समय तक आपकी मेमोरी में ठहर पाए। If a product that cost 200 rupees last year is costing 150 rupees now, then it is said to have undergone deflation. जिस उत्पाद की कीमत पिछले वर्ष 200 रुपये थी, वही इस वर्ष है उस उत्पाद की कीमत 150 रुपये, 150 रुपये, यानी कि वो उत्पाद अंडरगोन यानी गुजरा है, Deflation से गुजरा है। Deflation is beginning to take hold in the clothing industry. कपड़ा उद्योग में Deflation जोर पकड़ने लगा है। There has been a deflation in property values, यानी प्रॉपर्टी की जो कीमतें हैं उनमें, कीमतों में गिरावट आई है, Deflation हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ Deflation ka matlab आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। ऐसे ही कुछ sentences आप भी कमेंट बॉक्स में Share कीजिए, साथ ही इस चैनल को Subscribe कीजिए, video को Like कीजिए, Share कीजिए। Thank you, have a nice day, bye bye, take care. मिलते हैं नेक्स्ट video में।